असलाम आलेकूम आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ बबल गार्लिक बेट तो सबसे पहले हम लेंगे आदा कब गुंगुना पानी उसे एक बोल में डाल देंगे उसी के साथ हम शुमें डालेंगे 2 टीस्पून ड्राय एक टीवी 1 टीस्पून चीनी सारी चीजों के अ गीस्ट अच्छी तरीके से फूल चुका है उसके बाद हम इसमें डेट करेंगे देड कप मैदा 1 टीसपूன नमक 2 टेबल स्पून हम इसमें एड़ करेंगे मिल्क पाउडर, 1 टी स्पून औरिगेनो, 1 टी स्पून चिली फ्लेक, सारी चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए नरा माटा गून लेंगे आटे को मैंने गुन लिया है, अब इसे थोड़ा चिकना कर लेंगे, इस तरीके से पटक पटक कर 3-4 मिनिट के लिए आटे को चिकना कर लेंगे आटे को मैंने 3-4 मिनिट के लिए अच्छे से गुन लिया है, अब हम इसमे आट करेंगे 1 टी स्पून तेल, 1-2 मिनिट के लिए तेल दाल कर अच्छी तरीके से इसे गुन लेंगे उसके बाद हम इसे rest के लिए छोड़ देंगे rest करने से पहले हम इसमें add करेंगे 1 teaspoon तेल तेल डाल कर आटे को ढखकर 2-3 घंटे के लिए अच्छी तरीके से rest के लिए छोड़ देंगे आटा अच्छी तरीके से फूल जाएगा आटे को मैंने दो घंटे के लिए रेस के लिए छोड़ दिया था आट अच्छी तरीके से फूल चुका है दुबारा से इसे एक मिनिट के लिए गुन लेंगे इसके बाद हम इसमें एट करेंगे वन टी स्पून बटर बटर दाल के आटे को तो दो से तीन मिनिट के लिए अच्छी तरीके से गुन लेंगे यहाँ टे को मैंने अच्छे से गुन लिया है अब इसकी छोटी छोटी बॉल बना लेंगे इस तरीके की छोटी बॉल बना कर हम बेकिंग ट्रे में इसे सेट कर देंगे मैंने पहले से बटर से ग्रीज कर लिया है, सारी बॉल बना कर ट्रे में अरेंज कर देंगे यहां मैंने ट्रे में सारी बॉल को औरेंज कर लिया विसे ढखकर 15-20 मिनिट के लिए छोड़ देंगे यह अच्छी तरीके से फूल जाएंगी इसके बाद इसमें हम उपर से लगा देंगे गार्लिक बटर गार्लिक बटर मैंने अच्छे से इसके उपर लगा दिया है अब हम इसे पहले से ही मैंने ओवन को गरम कर लिया है इसे बेक कर लेंगे 200 डिगरी पे 15-20 मिनिट के लिए यहां हमारी गार्लिक बबल ब्रेट बन कर तयार है इसके उपर थोड़ा सा लगा देंगे गार्लिक अब यसे सफ करें टैमेटो केचप के साथ चीज सॉस के साथ आप भी बबल गार्लिक ब परेट की रेसिपी को ऑज रूसे ट्राइ लिगे बटार आही को प्रज़ें ऐसे लिगी तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं को और नहीं रेसिपी के साथ तक तक के लिए ठैंक्स पर वर्चिंग अल्ला हाफीज